Press the bell icon on the YouTube app and never.
और और जब ये टीवी चैनल पर बैठते हैं तो ये बहुत बड़े मुसलमान बन जाते हैं, पर ये वहां पर भी मेरे से पकड़ा जाते हैं कि भैया तू बैठा कैसे? अगर तू अगर तू एक बजे के डिबेट पे बैठ रहा है तो तू अपने जोहर की नमाज को कजा कर रहा है। अगर तू तीन बजे डिबेट पे बैठ रहा है तो तुझे असर की नमाज का कोई लेना देना नहीं है। अगर तू मॉर्निंग के दस बजे की नमाज डिबेट पर बैठ रहा है तो तूने अच्छे से फजर की नमाज और उसके बाद सलात वगैरह तूने किया नहीं है। अगर तू छह बजे बैठ रहा है डिबेट पर तो तूने मगरिब की नमाज को
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट वीडियो में आप देखेंगे, अब थूक जिहाद के बाद आ चुका है मूत जिहाद। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे Bharat की मशहूर पत्रकार Anju Pankaj जी को, जो कि स्पेशल इंटरव्यू लेंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia Khan जी का, जो इसी टॉपिक पे देंगी एक जबरदस्त रिएक्शन। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
कल एमआईएम असदुद्दीन ओवैसी का प्रवक्ता आठवीं और नौवीं क्लास पास हाजी रंगरेज कह रहा था। अब पता नहीं ये लोग नाम के आगे हाजी क्यों लगाते हैं, ये भी मेरा बहुत बड़ा सवाल है जिसको मैंने काफी बार उठाया है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपने नाम के आगे हाजी नहीं लगाया और जितने भी प्रॉफिट रहे उनके नाम के भी आगे हाजी नहीं लगा, पर पता नहीं ये ये चिटिंगबाज मुसलमान लोग अपने नाम के आगे हाजी क्यों लगाता है, क्योंकि अल कुरान में भी इस बात का कहीं पर जिक्र नहीं है कि जो हज करके आएगा उसको अपने नाम के आगे हाजी लगाना होगा। तो वो नौवीं पा, पास वो कह रहा था कि ये तो जांच का विषय है कि उसने अपना यूरिन यूरिन मिक्स किया था कि नहीं किया था। आप ऐसे किसी के ऊपर इल्जाम नहीं लगा ले लगा सकते। अब नेशनल न्यूज क्या है कि टीआरपी के लिए ऐसे जाहिल जपट को, ऐसे चवन्नी अठन्नी जूता चप्पल लोगों को बुला लेता है। हालांकि बुलाना नहीं चाहिए क्योंकि एक समुदाय ऐसे लोगों को फिर अपना नेता समझ लेता है। ये चवन्नी अठन्नी जाहिल जपट लोगों को एक समुदाय, एक मजहब सोचता है कि ये मेरी आवाज है। हालांकि बुलाना नहीं चाहिए नेशनल न्यूज को, लेकिन फिर भी शायद अपनी टीआरपी के लिए नेशनल न्यूज वाले उन्हीं लोगों को ज्यादा कंसिडर करते हैं, ऐसे जाहिलों और जपटों को जो ना कुरान जानता है ना सुन्नत रसूल जानता है। हालांकि इस्लाम के हिसाब से अगर वो वाकई में क्लेरिक और मौलाना है, अगर वो वाकई में हाजी है, तो उसको तो टीवी चैनल्स पर भी नहीं आना चाहिए। हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो एक तस्वीर आज तक नहीं है, एक चित्र आज तक नहीं है, एक एक उनके उनकी कोई बातचीत आज तक कहीं पर भी नहीं है। तो ये कौन से प्रॉफिट मोहम्मद के फॉलोअर हैं जो 24 घंटे में 12 घंटा 13 घंटा न्यूज चैनल पर बैठे रहते हैं और स्टूडियो में आ, वो जीरो कैलोरी का कोल्ड ड्रिंक पीते रहते हैं। ऐसे तो फलस्तीन की हिमायत करते हैं और इसराइल का इसराइल की बुराई करते हैं, पर मैंने हाजी रंगरेज को खुद टाइम्स now नव Bharat में के गेस्ट रूम में बैठ करके पेप्सी जीरो कैलोरी पीते हुए देखा है।
मैंने खुद देखा है, मैंने खुद साजिद रशीदी को कोको कोला जीरो कैलोरी पीते हुए देखा है टाइम्स now Navbharat के गेस्ट रूम में। मेरे साथ शबनम खान भी थी और वो लोग आराम से बैठ करके इजरायली प्रोडक्ट को पी रहा था गेस्ट रूम में। तो ये, ये एक्चुअली में हिजाब के पीछे कुछ और है। और, और जब ये टीवी चैनल पर बैठते हैं तो ये बहुत बड़े मुसलमान बन जाते हैं, पर ये वहां पर भी मेरे से पकड़ा जाते हैं कि भैया तू बैठा कैसे, अगर तू, अगर तू एक बजे के डिबेट पे बैठ रहा है तो तू अपने जोहर की नमाज को कजा कर रहा है, अगर तू तीन बजे डिबेट पे बैठ रहा है तो तुझे असर की नमाज का कोई लेना देना नहीं है, अगर तू मॉर्निंग के दस बजे की नमाज डिबेट पर बैठ रहा है तो तूने अच्छे से फजर की नमाज और उसके बाद सलात वगैरह तूने किया नहीं है। अगर तू छह बजे बैठ रहा है डिबेट पर तो तूने मगरिब की नमाज को आराम से गल्प कर लिया है, निगल लिया है। अगर तू नौ बजे की डिबेट पर बैठ रहा है तो इसका मतलब है कि तूने ईशा की नमाज को खत्म कर दिया, वैल्यू ही नहीं दिया, क्योंकि ईशा की नमाज सत्रह रकत होती है, काफी लंबी चौड़ी होती है, और उसके बाद फिर सत्रह रकत पढ़ने के बाद काफी सारे हम लोगों को आयतें जो है वो तस्बीह दाने में पढ़नी पड़ती है। मैं तो उंगली उंगली पर ही पढ़ती हूँ ज्यादातर, तो वो पढ़नी पड़ती है। तो सत्रह रकत पढ़ने में हमें फोर्टी मिनट्स, फोर्टी टू मिनट्स लगता है, और उसके बाद जो आयतें वगैरह पढ़नी पड़ती है, कुछ एक सौ एक बार पढ़ना पड़ता है, कुछ आयतें एक सौ इक्यावन बार पढ़नी पड़ती हैं, तो उसमें तकरीबन एक घंटा लग जाता है। तो एक घंटा बयालीस मिनट तो इधर ही हो गया। तो ये तो प्राइम टाइम पे बैठ कैसे रहा है भैया, कैसे बैठ रहा है तू प्राइम टाइम पर?
बिल्कुल।
अब जैसे मैंने सैयद जवाद को देखा था, वो दिल्ली में जिस वक्त अजान हो रही थी वो उस वक्त टीवी नाइन भारतवर्ष में था, आराम से बैठ करके, और उसके बाद फिर कुछ आयतें पढ़ा। जब मैंने कहा कि मैं अभी अफ्तार खोल करके अफ्तार करके बैठी हूँ, एक खजूर खा के बैठी हूँ, मैं ज्यादा नहीं चिल्ला पाऊंगी, मुझे थोड़ा आराम से मौका दीजिए, थर्टी सेकंड ही दीजिए, लेकिन मुझे अपनी बात रखने दीजिए। तो जब उसने ये सुना, तुरंत एक बोतल उठाया बिस्लरी का, और उसके बाद फिर कुछ ऐसे किया और उसके बाद पी लिया। भाई तुम किसको बेवकूफ बना रहे हो? अफ्तार करने से पहले अंजू जी हमें बहुत सारी आयतें पढ़नी पड़ती हैं, हमें बहुत सूम सलावात करना पड़ता है, सिर पे दुपट्टा रखना पड़ता है, बावजू रहना पड़ता है, जोर से बोलने से भी हमारा वजू टूट जाता है, जोर से हंसने से हमारा वजू टूट जाता है। तो तू डिबेट में सैयद जवाद कैसे बैठ गया और तू करके पानी पी रहा है, तेरा तो वजू भी नहीं था। जब तू चिल्ला ही चुका डिबेट पर तो तेरा वजू तो टूट चुका, तो तूने तो तेरी ते, तेरा रोजा, फर्ज रोजा रमजान का तेरा मुकम्मल कैसे हुआ वो? तो देखिए ये जो मुसलमान जो हमारे Bharat के अंदर मुस्लिम समाज के ठेकेदार बने हुए हैं, इनको नेशनल न्यूज चैनल ने मुसलमानों के मत्थे पर गढ़ दिया है कि यही तुम्हारे ठेकेदार हैं।
क्योंकि ऐसे चवन्नी अठन्नी बहरूपिया, चिटिंगबाज, क्लिरिक और मौलानाओं को नेशनल न्यूज चैनल ने बढ़ावा दिया है और एक मजहब के लोगों को सता रहे हैं नेशनल न्यूज चैनल वाले कि तुम इनको समझो कि यही तुम्हारे ठेकेदार हैं, इसीलिए हम इनको बुलाते हैं। हालांकि इसमें फायदा सिर्फ नेशनल न्यूज चैनल की टीआरपी का है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। आप क्यों बुला रहे हैं साजिद रशीदी को, जिसको फायदा नहीं?
पर फिर अ, नाज़िया जी वा, वा, वापस अपने विषय पर लौटे तो आप जिन जिन लोगों का नाम ले रहे हैं, ये लोग तो गाजियाबाद के उस जूस वाले को बड़े अच्छे तरीके से उसको डिफेंड कर रहे थे। उनका तो कहना था कि अगर आप
मैं यही, मैं इसी टॉपिक पर हूं अंजू जी आपके साथ, मैं इसी टॉपिक पे हूं और मैं सारे राज को खोलना चाह रही हूं आपके इस प्लेटफॉर्म पे कि जबरदस्ती जो लोग बला, मुस्लिम बलात्कारी होगा ये डिफेंड करेंगे, मुसलमान थूक जिहाद करेगा ये डिफेंड करेंगे, मुसलमान लव जिहाद करेगा ये डिफेंड करेंगे, मुसलमान लैंड जिहाद करेगा ये डिफेंड करेंगे, मुसलमान गला रेतो जिहाद करेगा ये डिफेंड करेंगे। आखिर क्यों और कब तक, क्यों और कब तक? हम हम देखते हैं कि कोई भी एक ये नहीं बोलता है कि नहीं उसने गलत किया,
हम्म हम्म।
ये तो उसने गलत किया। गोल गोल जलेबी और इमरती पकाएंगे और डिफेंड करने के लिए एकदम चौड़े होकर के बैठेंगे, जैसे कल साजिद रशीदी ने कहा ये मुसलमान में तो पाकी और सफाई आधा ईमान है।
हम्म।
ठीक है, बहुत अच्छी बात है, तुमने सच कहा है, तो साथ में ये भी कह दो कि अगर कोई मुसलमान ये कर रहा है तो हम उसको बॉयकॉट करते हैं।
हम्म।
बोल दो कि अब वो जेल से आने के बाद हम उसको मुसलमान मानेंगे ही नहीं और किसी भी मस्जिद में जब वो एंटर करेगा हम सारे मौलानाओं को फतवा भेजेंगे कि वो किसी मस्जिद में एंटर नहीं कर सकता है, वो नमाज में खड़ा नहीं हो सकता है। बोलो, ये भी बोलो साथ में, उसको डिफेंड मत करो कि वो तो जांच का विषय है, वो वो यूरिन था कि नहीं था, वो उसी का पूत था कि नहीं था, ये सब क्यों बोल रहे हो तुम? तुम डिफेंड क्यों कर रहे हो? रंगे हाथ पकड़ाया है वो, वो रंगे हाथ पकड़ाया है, बल्कि हिंदुओं को टॉर्चर, ह्यूमिलिएट, हैरेस, उनके उनके धर्म को डिफेम और मलाइन करने के लिए उसने बगल में एक बॉटल रखा हुआ था कि वो उसी में मूतेगा और जो जो आएगा उसमें वो उसमें वो मिला मिला करके वो मूत को वो बांटेगा। भाई, और तुम डिफेंड कर रहे हो उसको, मतलब कितने बेशरम हो तुम, कितने बदतमीज हो तुम। और उससे ज्यादा, उससे ज्यादा देशद्रोह का काम ये वो नेशनल न्यूज चैनल कर रहे हैं जो ऐसे दाढ़ी टोपी वाले को और ऐसे हाजी और पाजी को बैठाने का काम कर रहे हैं और कंटिन्यूअसली कर रहे हैं। आप क्या कर रहे हो, क्यों बैठा रहे हो आप, क्यों नहीं बॉयकॉट बॉयकॉट कर रहे हो ऐसे लोगों को?
क्योंकि हर रोज उनको ऐसे झूठे लुच्चे जाहिल झपट बहरूपिया लोग मुसलमान के मुसलमान के क्लिरिक और मौलाना और हाजी और पाजी को देख करके वो मुसलमान जो बेचारा पसमानदा है, वो मुसलमान जो गरीब है, वो मुसलमान जो जाहिल है, वो मुसलमान जिसको हमारे अल कुरान की आयतों के मायने नहीं मालूम है, वो तो यही सोच रहे हैं ना कि यही हमारा नेता है, यही हमारा रहबर है।
और नाज़िया जी नाम भी तो उसने अपनी दुकान का खुशी रखा था, खुशी जूस एंड शेक्स। आ, योगी जी ने कहा था ना अपना असली नाम लिखिए वहां पर, अपने नाम की दुकान खोलिए, तो खुशी नाम लिख रखने की तो जरूरत ही नहीं थी उसको।
तो वो तो तो वो तो असली नाम नहीं नहीं रखेगा ना, असली नाम अगर रख लेगा, मान लीजिए उसने रखा होता सकीना बीबी जूस की दुकान, मान लीजिए उसने रखा होता आ, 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 नसीमा बीबी जूस की दुकान, सपोज उसने रखा होता तो वो तो इंडिकेट करता ना कि ये मुसलमान का है।
हम्म।
तो हो सकता है, हो सकता है जैसे हम, मैं मुसलमान हूं, मैं पतंजलि में नहीं जाती, उसके शोरूम में मैं नहीं एंटर करती हूँ, तो हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे लाखों करोड़ों हिंदू भी होंगे जो उसके उसके दुकान में नहीं जाएंगे, वो अपनी आस्था का ध्यान रखेंगे।
हम्म।
हालांकि राहुल गांधी जैसे लिब्रांडो हिंदू हमारे देश में है, बहुत है, जो अभी अभी तीन दिन पहले अलीपुर कोर्ट में मेरा गला रेतने के लिए भी मुसलमानों के साथ आए थे। तो ऐसे बहुत सारे मारवाड़ी अग्रवाल टाइप के हिंदू हैं जो दो चार ऐसे हमारे बंगाल में भी हैं जो मुसलमानों के साथ नारे तकबीर का नारा मैं मैं, मैं झिल के आ चुकी हूँ भाई, मेरा तो गला रेतने की पूरी तैयारी थी कोर्ट के प्रेमाइसेस में। तो एक संदीप अग्रवाल नाम का आदमी आया था मेरा गला रेतने के लिए। तो वो हिंदू आपका मूत पीने को तैयार है जो राहुल गांधी समर्थक है, आप उनको पिलाओ ना, कोई दिक्कत नहीं है। वो हिंदू जो अखिलेश यादव समर्थक है, वो आपका, वो मुसलमान पुरुषों का मूत पीने को तैयार है, आप उनको पिलाओ। वो हिंदू जो ममता बनर्जी समर्थक है, वो वो मुसलमानों का मूत पीने को तैयार है, थूक थूक चाटने को तैयार है, आप उनको पिलाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो हिंदू और वो मुसलमान जो नहीं आपका मूत और थूक गल्प करने को तैयार है, आप उसको मत पिलाओ ना प्लीज। आप क्यों कर रहे हो? और जब आप करते हो तो साजिद रशीदी आपके समर्थक, आपके समर्थन में खड़ा होता है। असदुद्दीन ओवैसी का नब्बे पास जाहिल जपट हाजी रंगरेज आपके समर्थन में खड़ा होता है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Nazia khan जी ने इन जिहादियों को कैसे एक्सपोज किया, जो कि अब इतनी गिरी और नीच हरकत पे आ चुके हैं कि जूस में अपना मूत मिलाकर लोगों को पिला रहे हैं। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.